नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं dbt NPCI link कैसे आप चेक कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों वेबसाइट को चेंज कर दिया गया है। अब दोस्तों नए तरीके से आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। पहले था आपको कैप्चर कोड में या तो ओटीपी वगैरह आने में दिक्कत आती थी, लेकिन दोस्तों अब न्यू पोर्टल से आप चेक करोगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, ईजी तरीके से आप चेक कर सकते हो। इस वीडियो में सब कुछ बताऊँगा तो वीडियो का आखिरी तक बने रहना। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि दोस्तों जैसे ही कोई नया अपडेट आता है तो सबसे पहले अपडेट इसी चैनल पे आपको देखने को मिल जाता है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट पर दोस्तों इसको अपडेट कर दिया गया है। उसके लिए सबसे पहले गूगल क्रोम ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको लिख देना है my Aadhaar dot U I D A dot G O V dot in. दोस्तों पहले था उसमें आपको कैप्चर कोड नहीं आता था, जिससे आप अपना आधार dbt या तो एनपीसीआई को चेक नहीं कर सकते थे। अब दोस्तों इस वेबसाइट पे आने के बाद पहले ही यहाँ पे मिल जाता है दोस्तों लॉगिन का ऑप्शन, तो आपको लॉगिन बटन पे ही क्लिक कर देना है। दोस्तों लॉगिन बटन पे जैसा ही क्लिक करोगे तो इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे अपना आधार नंबर को डालना है, फिर यही वाला कैप्चर कोड को सेम टू सेम यहाँ पे भरना है, फिर सेंड ओटीपी बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही सेंड ओटीपी बटन पे क्लिक करोगे तो आपके aadhar card में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आएगा, तो उस ओटीपी को यहाँ पे भरना है, फिर लॉगिन बटन पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए मैं फटाफट से लॉगिन कर लेता हूँ। अब दोस्तों जैसे ही आप लॉगिन बटन पे क्लिक करोगे तो इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा, जैसे यहाँ पे देखते हो। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आधार सीडिंग लिंक स्टेटस या तो NPCI link kaise chek कर सकते हो। इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे साफ साफ आपको पता चल चुका होगा, जैसे यहाँ पे देखते हो बैंक सीडिंग स्टेटस लिखा हुआ है, ये ऑप्शन को यहाँ पे नया जोड़ दिया गया है। इसी से आप चेक कर सकते हो कि आपका एनपीसीआई कौन सा बैंक में लिंक है या तो आपके aadhar card के साथ कौन सा बैंक खाता लिंक है। इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर दोस्तों जैसा ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे सब कुछ ए टू जेड खुल जाएगा, जैसे यहाँ पे देख सकते हो। सबसे पहले यहाँ पे आपका आधार नंबर दिख जाएगा, आपका कौन सा बैंक लिंक है वो यहाँ पे दिख जाएगा, आपका बैंक सीडिंग एक्टिव है या तो इनएक्टिव है वो भी दिख जाएगा, कब लिंक हुआ है वो भी डिटेल्स में इस टाइप से दिख जाएगा। पहले था आपको कैप्चर कोड डालने का ऑप्शन आता था तो कैप्चर कोड काम नहीं करता था, लेकिन आप, आप यहाँ पे इजी तरीके से लिंक कर सकते हो। अगर दोस्तों आपका लिंक नहीं रहेगा तो आपको इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा, इनएक्टिव दिखाएगा और साफ साफ आपका लिंक नहीं है बोल के बोले। तो दोस्तों इस टाइप से आप इजी तरीके से नया वेबसाइट में नया पोर्टल से आप इजी तरीके से चेक कर सकते हो। अब कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगा dbt NPCI link check करने में। तो I hope दोस्तों अगर मेरे द्वारा बताए गए थोड़े से वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।